A piston cylinder device with air at an initial temperature of 30 degrees Celsius undergoes an expansion process for which pressure and volume are related as given below. देखो कि एक piston cylinder machine है, ठीक है, piston cylinder है। सपोज यह हमारा एक क्या है, यह हमारा एक पिस्टन है, piston cylinder machine है, ये हमारा piston cylinder machine है। और ये क्या है आपका इनिशियल पोजीशन पे है, तो इनिशियल पोजीशन पे है तो इसमें क्या है, एयर फील्ड है, ठीक है, इसमें जो है आपका एयर है। और क्या होता है, पहले जो होता है इसकी टेम्परेचर इनिशियल में 30 डिग्री सेल्सियस है, 30 डिग्री सेल्सियस है। उसके बाद क्या हो रहा है कि इसकी टेम्परेचर जब इंक्रीज हो रहा है तो आपका ये पिस्टन जो होता है आगे की तरफ फॉरवर्ड ये मूव कर रहा है। फर्स्ट यहाँ पे आया, ये आपका फर्स्ट वन पोजीशन, सेकंड पे आपका पिस्टन यहाँ आ गया, फिर भी इसमें फिर भी टेम्परेचर बढ़ रहा है तो यह जो था आपका एक्सपांशन होते जा रहा है। और थर्ड यहाँ पे माने फाइनल आपका वहाँ पे है। लेकिन मुझसे यह क्वेश्चन नहीं बताया है कि ये जो भी एक्सपांशन हो रही है गैस का वह या आइसोबेरिक है या आइसोकोरिक एक्सपांशन है या आइसोथर्मल एक्सपांशन है, ठीक है, हमको कोई नहीं बताया तो हम इसको एज्यूम करके लेते हैं या कोई ना कोई आई जो था आपको पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस को फ्लो किया होगा, ठीक है। तो उसमें मुझे क्या कर रहा है कि वर्क को फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले मुझे पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस के वर्क के लिए क्या होता है, P one V one minus P two V two by N minus one होता है, ठीक है, एन माइनस वन होता है। तो देखो, तो सबसे पहले मेरा फर्स्ट प्रेफरेंस है कि हमको एन का वैल्यू कैलकुलेट करना है। एन के वैल्यू कैलकुलेट कैसे करेंगे, सबसे पहले देखो यहाँ पर आपको दिया है P one equal to, first में पी वन कितना दिया आपका हंड्रेड, हंड्रेड किलो पास्कल दिया है। सेकंड पी टू जो होता है, सेकंड वह एक्सपांस कर रहा है, पी टू स्टेट पहुंच रहा है, वहाँ पर टू स्टेट पहुंच रहा है, तो वहाँ पर प्रेशर आपका thirty nine, thirty seven point nine kilo pascal है। और जब लास्ट पे पहुंच रहा है वहाँ पे आपका प्रेशर जो है कितना है, 14.4 है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर we one volume जो था आपका 0.1 क्यूबिक मीटर है एंड we to जो था आपका कितना है 0.2 क्यूबिक मीटर है and V three is equal to होता है 0.4 क्यूबिक मीटर है, ठीक है। तो सबसे पहले हम हमको क्या करेंगे, पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस एन की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम सबसे पहले भी जो था आपका 1 और 2 पे अप्लाइड करेंगे, ठीक है। तो एन is equal to होता है आपका L N P one by P two by L N V two by V one होता है, ठीक है। तो आपका L N is equal to P one की वैल्यू कितना है 100 kilo pascal, then P two value कितना है आपका 37.9 बाई जो होता है एल एन वी टू की वैल्यू कितना है 0.2 है और वी वन की वैल्यू कितना है 0.1 है।
ठीक है, जब आप इसे सॉल्व करोगे एल एन को तो आपका कितना आएगा, तो आपका zero point nine seven. Then आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका जीरो पॉइंट सिक्स नाइन आएगा। जब इसको सॉल्व करोगे आपको अप्रोक्सीमेट इक्वल आएगा वन पॉइंट फोर के बराबर आपका एन के वैल्यू। अब सेकेंड जो था एन की जो था आप उसको सर्टिफाई करने के लिए अब देन इसमें देखो चेक करो तो कितना आ रहा है एन के वैल्यू। ठीक है, तो अब एन की वैल्यू हम इसमें अप्लाई कर रहे हैं कि इसमें एन की वैल्यू क्या आ रही है। तो सेम एन एल पी, अब देखो तो कहाँ से हमारा first P one by P two लिखते तो फर्स्ट हमारा इसके लिए हो गया पी वन, हमारा पी टू हो गया और पी टू जो हमारा पी थ्री हो गया। तो P two by P three by L N V three by V three by V two हो गया। ओके, तो आपका एल एन जो है पी टू की वैल्यू कितना है, पी टू की value thirty seven point nine by fourteen point four by L N V three कितना है zero point four, zero point four by zero point two. Then आप इसे सॉल्व करोगे तो आप इसे सॉल्व करोगे तो आपका सेम आएगा, आपका भी वन पॉइंट फोर ही आएगा। ठीक है, अब वर्क निकालते हैं। तो आपका एक्सपेंशन प्रोसेस हुआ तो पी वन से पी टू गया, देन आपका पी थ्री गया है। तो वर्क के लिए आपका हो जाएगा P one V one minus P three V three by N minus one. ठीक है, तो आपका what the value of P one, P one आपका हंड्रेड किलो, क्योंकि कहाँ से एक्सपांसन हुआ, शुरू से आपका पी वन से पी थ्री तक एक्सपांस हुआ है, तो फाइनल माइनस इनिशियल करोगे तो हंड्रेड इंटू वी वन की वैल्यू कितना है zero point one minus P three की वैल्यू कितना है fourteen point four and then V three की वैल्यू कितना है आपका जीरो पॉइंट फोर डिवाइड आपका एन की वैल्यू कितना one point four minus one होगा। ठीक है, देन आप इसे सॉल्व करोगे, आप इसे सॉल्व करोगे तो आपका टेन आएगा, माइनस आप इसे सॉल्व करोगे तो आपका कितना आएगा five point seven nine by and then one point four में से माइनस को सब्ट्रैक्ट करोगे तो जीरो पॉइंट फोर होगा। ओके, देन आप इसकी कितने बार ten point six kilo joule के आपका वर्क मिलेगा। इसको एक्सपांसन करने के लिए कितना वर्क रिक्वायर्ड है, वर्क में जब एक्सपांसन कर रहा है तो एक्सपांसन करने में कितना वर्क रिक्वायर्ड होगा आपका टेन पॉइंट जब हीट दे रहे हैं तो कितना वर्क प्रोड्यूस कर रहा है टेन पॉइंट सिक्स कर रहा है। Okay, thank you.